परवरी का मौसम कितना सुहाना होता है कभी बारिस का आना कभी जाना होता है सुबह से तेयारी इंटर्भ्यों की बारी मैं आऊं क्या मिल लें इतनी बारिस में कैसे बंद हो जाएगी तब तब नहीं नहीं थमेगी बारिसाज देख लेना भगवान मेरी हमेशा सुनता है देखोंगी कैसे सुनते हैं भगवान आज तुभारा देखा रुख गई न बारिस है धूपी खिलाया है गुलाब के फूल की तरह ये मुहबद नहीं चाहत नहीं चाहत की इबादत का असर है आखिर इबादत असर लाई मैं पहुची गया तुमसे मिलने कब तक आओगी तुम इंतजार करो मेरा भी एक लंबा इंतजार वो भी इबादत खाने में तुम आई खिल खिलाती हुई दौरती हुई गई इबादत खाने में अकेले चली गई ना मांग लिया ना खुदा से मुझे मुझे भी तो साथ ले चलती ताकि मैं भी मांग सकता तुम चलो फिर कदे दोनों एक दूसरे की आँखों में देखकर मुस्कुराए साथ चले और साथ चली उनकी मिठी मिठी बाते चलो कुछ खाते हैं सुबह से भूखी हो तो तुमने भी तो कुछ नहीं खाया क्या खाना है बताओ चलो चौमिन मताओ खाकम और एक दूसरे को देखा दिक रहे थे हम दोनों किसी तरह चौमिन समाप्त किया और हाथों में कुछ निठा लिया अब जाने का टेंसन आटो बुलाया दोनों बैठे साथ साथ पहले से बैठे थी एक लगी मन में चल रहा था द्वन्द पर बोले तो बोले कैसे अचानक आटो रोक उस लगी का उतरना कितने तेज हसी आई थी ना तुमें क्या सोच रही थी कितने लट्टू फूटे थे मेरे मन में वो सुहानी साम तेज रफ्तार में दौर दी ओड़ मीठा मैं खाता और तुम्हें जूठी खिलाता हुआ अब नहीं खाना है मुझे मुझे मीठा पसंद नहीं ठीक है तुम इसे जूठा करू और मैं खाता हूँ जूठा करके क्यों खा रहे हूँ सुना है जूठा खाने से प्यार बढ़ता है पागल कहीगा कहागा जोर गठाहागा एक दूसरे के हाथों को जंजीर की तरह जगरे हुए हम दोने एक दूसरे के दिलों में उम्रगैत की सजा चा रहे थे फिर तुभारा नाग खीचना चीटी काटना मन कर रहा था ऐसे ही चलती रहे ओटो लेकिन प्रेम में समय अंत्राग भी कम हो जाता है आज पता चला मुझे आखिर छुडा लिया तुमने अपना हाथ मैं तो हमेशा के लिए जगरना चाहता था तुम्हारे हाथ अब मैं ना रहूं तो मुझे दोस मत देना तुमने ही छोड़ा था मिरा हाथ तुमने ही छोड़ा था मिरा हाथ